हेलो। <laughs> क्या बोलूँ यार, लिटरली मुझे कुछ भी नहीं यार याद आ रहा है। मैं बहुत सोच गया था कि ना मैं यार रात भर नहीं सोया हूँ, लिटरली मैं ना इतने एक्साइटमेंट अंदर से हो रही है ना, रात भर नहीं सोया। और सुबह सुबह यार मैं 7 बजे आके यार यहाँ पर बैठा हूँ। इतना मैं रात भर सोचा कि ये बोलूँगा वो बोलूँगा, <laughs> यहाँ पर आके ऐसा हो रहा है, ऐसा <laughs> आवाज़ नहीं फूट रही यार, आवाज़ तो कुछ नहीं यार। ये वीडियो शूट करने का रीज़न ऐसा है, अपने चैनल का यूट्यूब के ऊपर पहला वीडियो है as a intro video. <laughs> Means क्या होगा इस, अभी मैं हंस क्यों रहा हूँ, एक मेरे साथ इंसिडेंट ऐसा हुआ कि मैं यहाँ पर आया <laughs> नहीं बताऊँगा, छोड़ दो भाई, कौन पहले वीडियो में खुद की बेइज्जती करके लेगा, नहीं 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 नहीं, छोड़ दो, अपने वीडियो पे। तो ये अपने चैनल का मीन्स ये पहला वीडियो है एज ए Intro वीडियो। इसमें मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ जो मैं समझता हूँ कि वो इम्पोर्टेंट है। मीन्स अपना चैनल चालू होने से पहले ये सारी बातें आपको मालूम होना ज़रूरी है। ओके, तो वही बातें हैं जैसे कि as a introduction about my self, कि मैं कौन हूँ, मैं क्या करता हूँ, या मैं ये ब्लॉगिंग चैनल चालू करने का अपना मेन मोटो क्या है, जैसे कि यूट्यूब के ऊपर आने का मेन पर्पज़ क्या है अपना, यही सारे बातें, ये 3-4 बातें जो बेसिक सी बातें वो आपको बताना ज़रूरी है। वही बातें मैं आपके साथ आज डिस्कस करना चाहता हूँ। जैसे कि मैंने बोला कि मैं कौन हूँ, अपना अस्तित्व क्या है, अपना अस्तित्व। <laughs> तो अपना अस्तित्व ऐसा है, अपना नाम है तेजस पवार। <laughs> हाँ, मराठी हूँ। तो मैं क्या करता हूँ ये बताऊँ? <laughs> क्या बता के क्या करोगे यार, तुमको क्या क्या करना है ना। नहीं यार छोड़ दो, मजाक छोड़ दो। I had done hotel management and अभी ये पैंडेमिक के वजह से, कोविड की वजह से मैं अभी घर पर ही हूँ फ़िलहाल, 1.5 साल से घर पर ही बैठा हूँ। तो इस पैंडेमिक में मेरे साथ ऐसा कुछ सीन हो गया, जैसे कि मैं आपको ज़्यादा डीप में जाके नहीं बताऊंगा, सच्ची में जो है वो मैं सच्ची बताता हूँ आपको, मैं ज़्यादा डीप में जाके नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं मेरे चैनल के पहले वीडियो में मैं गुड वाइब्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ओके, तो बेसिक सा बताऊंगा कि मेरे साथ ऐसा कुछ सीन हो गया जो कुछ बाद में जाके लगा यार कि यार ये नहीं यार, ये तो सबके साथ हुआ है, ये खाली मेरे साथ ही नहीं हुआ है। ओके, तो सीन कुछ ऐसा हुआ कि मेरे दिल के इतने करीब मीन्स 5 या 6 लोगों में से वो एक, उसके साथ ऐसा कुछ हुआ कि उसको यार इतनी सी, इतनी सी दिख रहा है, इतनी सी भी खरोच आती है ना, तो अपना इधर कलेजा इतना फटता है। तो उसके साथ कुछ सीन हो गया यार, तो मैं बहुत डिप्रेशन में चला गया। एक मोमेंट ऐसा आया, लिटरली मैं सच्ची बता रहा हूँ कि एक मोमेंट ऐसा आया कि यार मुझे लगा कि नहीं यार छोड़ दो, ज़िंदगी ख़त्म है, कुछ नहीं है यार, कुछ भी नहीं है, होप्स नहीं बचे, या क्या यार जी के क्या करना है, ज़िंदगी इतनी बदतर है तो नहीं जीना है, छोड़ दो। पर उस पर्सन ने मुझे इतना समझाया कि नहीं यार तुम इतने जल्दी हार कर कैसे चलेगा, लोग देख रहे हैं यार, लोग बोल रहे हैं कि क्या कर क्या रहा है ये बंदा <laughs> छोड़ दो, कि नहीं यार तुम इतनी जल्दी तो गिव अप मत करो, क्या इतनी जल्दी गिव अप कर रहे हो यार कि तुम ये तुम्हारी ज़िंदगी इतनी जल्दी तुम हार रहे हो, ज़िंदगी से हार रहे हो, और वो भी इतनी सी बात पे। तो उसके समझाने के बाद यार 6 महीना, तकरीबन 6 महीना में इतना इतना सोचा, खुद के ऊपर सोचा कि यार मुझे उस टाइम पे ऐसा लगा कि अंदर से ऐसा लगा कि यार ज़िंदगी एक ही है यार, और ये क्या तू सोच रहा है यार। सच्ची में उस टाइम पे जाके लगा यार बचकाना यार, बहुत बचकाना थॉट है तेरा। मैं खुद को ही बोल रहा हूँ, ओके, मैं तुमको नहीं बोल रहा हूँ, नहीं तो तुम खुद को मत समझो। <laughs> तो यार उस टाइम पे ऐसा लगा कि नहीं इतनी जल्दी तो नहीं अपन हारेंगे बा, अभी तो लड़ाई चालू है, अभी तो तुम ज़िंदगी का मतलब सीखना चालू किया है, तो पूरी ज़िंदगी सीखने में भाई जितनी भी मुसीबत आए अपन ऐसे ऐसे चट्टान की तरह है, चट्टान की तरह सख्त। <laughs> तो ब्लॉगिंग चालू करने का रीज़न यहाँ से ही कनेक्ट हुआ। 2017 से ना यार अंदर का अपना जो कीड़ा था ना ब्लॉगिंग का यार, वो मैं कभी बाहर ही नहीं निकाल पाया, क्योंकि ना अंदर ही वो दब के रहा यार। वो सारा ये दुनिया का जो अपन ये पिटारा लेके चलते हैं ना बोझ का, इसके अंदर वो दब गया था यार, दिमाग में था, पर वो यहाँ नहीं आ रहा है, बाहर नहीं आ रहा है, अंदर ही वो सड़ रहा है अपनी जगह पे। तो उस इंसान ने मुझे बोला कि ना यार देखो, ज़िंदगी का मतलब ऐसे होता है कि यार ज़िंदगी एक ही है, तो इतनी जियो, इतना इतना उसको ना खुल के जियो यार, तो मरने टाइम तुम्हें ना सोचना ना पड़े कि साला मैंने वो बात नहीं की या वो साला मैंने वो पल मिस कर दिया। वो ऐसा कुछ भी गिला शिकवा नहीं रखना ज़िंदगी में, जो भी आए, जो भी तुम्हारे दिल के अंदर है, अच्छी चीज़ें बुरी वो नहीं, <laughs> जो भी तुम्हारे दिल के अंदर है ना उसे बाहर निकालो यार। ज़िंदगी एक ही है, क्या अंदर रख के क्या करोगे यार। कल मालूम नहीं है यार, कल जिएगा या नहीं जिएगा किसको मालूम है यार। चल रहा है यार, मेरा ले लो कि मैं चल रहा हूँ, बहन चो ट्रक ने उड़ा दिया मुझे, क्या अंदर के अंदर ही गोल ना, वही सारी बातें। हाँ, और अभी गाली निकली <laughs> उसका मैं पहले बता देता हूँ, नहीं तो बाद में यार तुम बोलोगे ए गाली देता है, ए गाली देता है यार, गंदा है यार, छी। <laughs> वो सारी छोड़ दो। तो गाली आएंगी ही <laughs> उसका नहीं यार मैं कुछ कर सकता, गाली आएंगी। और गाली देते तो क्या है, गाली आएंगी। तो ठीक है। तो 2017 से, जैसे कि मैं बोला 2017 से ब्लॉगिंग करना था यार, अंदर से लग रहा था यार सच्ची में कि यार मेरा खुद का ब्लॉगिंग चैनल, मेरा ब्लॉगिंग चालू करने का मेन पर्पज़ क्या था कि मेरा मानना ऐसा है कि यार ज़िंदगी खाली यादों में नहीं बैठ के रहनी चाहिए। ओके, तुम पीछे मुड़ के खुद को देखो ना, तो यार यादों में, खाली यादों में कितना उसके समेट के रखोगे, कितना कितना रखोगे भाई। जब खुद को देखोगे ना, जैसे कि आईने में देखते हो तो लगता है ना यार तुम्हारी जो भी पर्सनैलिटी है, जैसे कि 10 साल पहले इतने से थे, अभी इतने हो गए, वो इम्प्रूवमेंट है। तो वैसे ही यार अपनी ज़िंदगी की जो भी इम्प्रूवमेंट है यार यहाँ पे सेव करके रखो यार। जिसको जिसको भी मेरे जैसा सोचते हो तो आ जाओ यार, आ जाओ, कुछ नहीं होता है, आ जाओ। <laughs> मैं भी यही सोच के ना मर रहा था, अभी आ गया हूँ तो आ गया हूँ, जो भी हो यहाँ से आगे के जितने भी अच्छे पल है यार ज़िंदगी के, बुरे पल है, जो भी यहाँ पर समेट के रखो यार। ज़िंदगी को एक बार पीछे मुड़ के देखो ना तो हसीन लगनी चाहिए। ये सारी यादें ना अपने को दिखनी भी चाहिए। तो ये अच्छा प्लेटफॉर्म है यूट्यूब, बाकी कुछ ऐसा नहीं है रीज़न कि यार मेरे को ऐसा है वैसा है, छोड़ दो यार। मेरा खुद का इतना ही मानना है, इस वजह से मैंने ब्लॉगिंग चालू की है। तो अभी बात कुछ ऐसे कि ब्लॉगिंग में क्या होगा या हटके क्या होगा, अपने चैनल का हटके क्या होगा। तो हटके में एक सिंपल से लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ, एक सिंपल सा एक डेफिनेशन भी बता देता हूँ कि हटके मतलब क्या होगा अपने चैनल में। जैसे कि तुम तो बोलोगे अबे यूट्यूब के तो ऊपर कितने ब्लॉगर्स हैं, डेली 2-4 तो आ ही जाते हैं। तो आने दो ना यार, अपने को क्या है, आने दो। लिटरली यार मेरा ऐसा कुछ मानना नहीं कि ना यार चलो मुझे यार 100 के अभी व्यूज़ आएंगे ही, आने ही चाहिए। नहीं यार छोड़ दो यार, क्या कुछ भी हो, मुझे ना एक जन भी देखे या मुझे 1000 जन भी देखे यार, सबका स्वागत है, सबका स्वागत है <laughs> हमेशा रहेगा। एक मिनट रुमाल गिरे।
हाँ, तो सबका हमेशा स्वागत रहेगा अपने चैनल पे। पर यार ये मैं खुद के लिए भी उतना ही कर रहा हूँ ना जितना आपको मैं दिखा रहा हूँ। जैसा कि आपके लिए जैसा जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही मेरे लिए है। जैसे कि तराजू के दो पगड़े, एक नीचे नहीं जा सकता, एक ऊपर भी नहीं जा सकता, दोनों को इक्वल रहेगा तो ही बैलेंस आएगा। वैसे ही है, आपके लिए जितना इम्पोर्टेंट है मेरे लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है। अपन दोनों जो पकड़े तराजू के ऊपर नीचे नहीं जाना है, यहाँ पर ही रहना है। तो मैं खुद के लिए भी उतना ही कर रहा हूँ। तो बेसिकली इसमें हटके क्या रहेगा, मैंने जैसे बोला हटके, भाई देखो सिंपल सी एक डेफिनेशन है, हर एक बंदे की लाइफ है अलग ही होती है। जैसे कि तुम हो, तुम्हारे पहले तुम्हारे जैसा कोई भी नहीं होके गया है, आगे भी नहीं होगा, अभी भी नहीं है। तो यार अपन खुद में ही हटके है भाई। तो जितने भी कुछ आएंगे ब्लॉग्स यहाँ से आगे के हटके ही होंगे। पर first vlog जो है मैं अभी नहीं रिवील करूँगा, <laughs> नहीं करूँगा बा। जो ड्रीम है अपने यार, यहाँ से जो मैं अभी सोचा हूँ जो इंसिडेंट के बाद, कि जितने भी ड्रीम है ना, जैसे कि बकेट लिस्ट है अपनी, सॉरी ये बाचा है ना, <laughs> ये हो गए लिए first vlog है। तो जितने भी अपनी विश लिस्ट है, जैसे कि जितने भी अपने अंदर की जो बातें हैं ना, जो मन में बेंचो दबा के रखी है ना, वो सब बाहर निकालेंगे। तो उसमें से पहला जो है ना वो मेरा ड्रीम है, कि मैं करूँगा तो पहला वीडियो यही रहेगा, मैंने सोच के रखा है। हाँ क्या <laughs> वो बाय तबाही आने वाला है, उस इंसान के साथ ही होगा, मैं नाम नहीं बताऊंगा, जिस दिन आएगा उस दिन ही आप वीडियो देखो। तो ठीक है, मुझे तो लग रहा है यार मैंने सब बातें बता दी आपको, ऐसा कुछ छोड़ा नहीं है। क्या छोड़ा क्या नहीं है ना, कुछ भी नहीं छोड़ा है ना। हाँ बता दिया यार, आप सबको बता दिया मैंने क्या क्या है। तो हाँ यार अभी खाली एक ही बात, देखो मैं सच्ची बताता हूँ, मैं आपको कुछ नहीं बोलूँगा कि मुझे सब्सक्राइब करो या मुझे लाइक करो, शेयर करो, जो भी कुछ बातें जो भी होती है, या मुझे इंस्टाग्राम या इस हैंडल पे उस हैंडल पे जाके फॉलो करो। वटा भाई कुछ भी नहीं बोलूँगा। देखो मैं सीधी सी बात बोलूँगा कि आपको लगे ना कि मैं आपके वॉच लिस्ट में आने के काबिल हूँ तो ही मुझे सब्सक्राइब करो। <laughs> हाँ बा, अपन क्वालिटी में बिलीव करते, क्वांटिटी में नहीं यार। 1000 आके गए ले और बेंच टाइम टाइम पे कोई भी नहीं है, वाह सब पीछे मुड़ के देखे थे गायब, कल्टी अपने अपने सुमड़ी में सब जाके सो गए ले चद्दर लेके घर में। नहीं बा, अपने को ऐसे नहीं चाहिए। 10 जन भी रहेंगे ना यहाँ से 2 साल बाद भी मेरे फॉलोअर्स, तो भी अपन उतना ही खुश है, क्योंकि अपन, मैंने जैसे बोला कि यार ये मेरे लिए हो रहा है, जितना आपके लिए भी हो रहा है उतना मेरे लिए भी हो रहा है। तो बा देखो, आपको लगे कि मैं आपके वॉच लिस्ट में आने के काबिल हूँ तो ही मुझे सब्सक्राइब करना, ये आपके ऊपर है। पर यहाँ से आने वाले सारे आगे के ब्लॉग तबाही होंगे भाई, तबाही। जितना भी अपने ज़िंदगी में बचे कुचे जितने भी सारे ड्रीम है ना, सब कंप्लीट करते जाएंगे step by step by step, और उसमें फुल उदम, फुल उधम, छोड़ेंगे नहीं, उधम इतना मचाएंगे ना बा, ऐसा वाला। तो ठीक है यार, हो गया क्या, हो गया, ठीक है। आपको कुछ लगे कि मैंने कुछ छोड़ दिया है, कुछ ऐसा टॉपिक जो आपको लग रहा है कि ये इम्पोर्टेंट है या वो मुझे आपको बताना चाहिए, तो यार आप कमेंट मुझे कर दो नीचे। मैं पढ़ के मुझे लगा कि हाँ यार ये बताने के लायक है, या यार मैं भूल गया था, मैं मुझे बताना चाहिए, तो मैं ऑब्वियसली आपको बताऊंगा। और मैं हर एक ब्लॉग में जैसे कि आपका कमेंट में देखूंगा आता है कि नहीं यार, क्या पता ये फर्स्ट वीडियो है यार <laughs> देखेंगे बेंचो एक जन, और मैं कमेंट की आशा कर रहा हूँ 10-10 या 12-12 यार कमेंट आएंगे फर्स्ट ब्लॉग में। नहीं यार, जैसे भी होगा कमेंट मुझे आएंगे या नहीं आएंगे कुछ भी मालूम नहीं है <laughs> पर आएगा, एक भी आएगा तो मैं उसका डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा मेरे आगे वाले ब्लॉग में। जितना ट्राई होता है उतना मैं करूँगा। ओके, तो आपको जो भी लगे कि मैंने ये बोलना छोड़ दिया, ये ऐसा जैसे कि ये टॉपिक मैंने छोड़ दिया या कुछ छोड़ दिया, तो मुझे आप बताओ। ओके ओके ठीक है। तो चले जाने से पहले एक टॉपिक, हाँ मुझे याद आया कि हिंदी में ब्लॉगिंग क्यों कर रहा है तू, तो मराठी है। तो एक सिंपल सी बात है, लैंग्वेज बैरियर मेरे को खुद को ही मैटर नहीं करता है बचपन से। क्या लैंग्वेज क्या है, क्या है यार लैंग्वेज क्या है कि उसको ये लैंग्वेज और ये वो, अबे लैंग्वेज सबकी होती है। ये अपना जो इंडिया है ना, इसमें कितने लैंग्वेज है, मैं लैंग्वेज बैरियर नहीं करता हूँ कि मुझे यार ये लैंग्वेज में ये वो या मेरे, हाँ यार मराठी हूँ, प्राउड है मराठी है, पर यार हिंदी में करने का सिंपल सा रीज़न है कि मैं मराठी में किया, चलो मैं किया भी माना, पर यार खाली मराठी पीपल को ही समझ में आएगा ना हिंदी तो। हाँ मराठी ब्लॉग्स आएंगे, ये इंपॉर्टेंट बात है, मराठी ब्लॉग्स आएंगे, और उसका स्केड्यूल मैंने कुछ भी अभी दिमाग में फिक्स करके नहीं रखा है कि कैसे आएंगे। जैसे कि एग्जांपल के लिए बता दूं तो समझो कि 3 ब्लॉग हिंदी तो एक ब्लॉग मराठी, फिर 3 ब्लॉग हिंदी तो एक ब्लॉग मराठी, ऐसे ब्लॉगिंग मैंने कुछ कुछ ऐसा स्केड्यूल ऐसे कुछ भी फिक्स नहीं किया है। फिर भी मराठी ब्लॉग्स आएंगे, पर धीरे धीरे यार ये चेंजेस मैं धीरे धीरे लेना चाहता हूँ। पर मेरा मेन मोटिव हिंदी में ही रहेगा, क्योंकि मेरी पब्लिक जो है हिंदी वाली भी आएंगी, जितनी भी आएंगी उनको मेरे ब्लॉग का जितना भी कुछ मोटिव है वो समझ में आए, इतना ही खाली मेरा पर्पज़ है, बाकी कुछ नहीं है कि मैं मराठी में क्यों नहीं कर रहा हूँ। सिंपल सी बात है, क्योंकि इंडिया में 80% लोगों को हिंदी तो समझ में आती है। तो यही रीज़न है। तो चले, आपको लगे कि अब मैंने कुछ छोड़ दिया है तो आप मुझे बता दीजिए मेरे कमेंट सेक्शन में, ओके। तो देखो बा, लाइक करना है तो करो, सब्सक्राइब करना है जैसे मैंने बोला करो। आगे वाला first ब्लॉग बाय, सच्ची में बोल रहे हैं क्या बा, first ब्लॉग अभी अपना Intro यहाँ पर है ना, यहाँ पर first ब्लॉग बाय यहाँ पर आएगा, यहाँ पर टॉप में ही आएगा, क्योंकि वो इंसान ही टॉप का है। मैं नाम नहीं लेगा, क्या नाम लेके बेंच मैं अभी रिवील कर देगा तो नहीं यार, मेरे को नहीं करना है, छोड़ दो, नहीं करेगा मैं। ओके ठीक है, चलो बाय। जाने से पहले बाय, कैसे कैसे ही जाए, जाने से पहले जय शिवराय, जय शंभू राजे, चलो बाय। ये जो लाइट दिख रही है ना ये, हाँ इसके लिए इतना मर रहा था मैं <laughs> कब से, और ये अब भी आई है यार।